अगर दोस्तों आपका भी Tata Play अकाउंट डीएक्टिवेट हो चुका है और किसी कारण से अपने Tata Play अकाउंट को रिचार्ज नहीं कर पा रहे हैं तो आज मैं आपको बताऊंगा कि Tata Play में तीन दिन का Emergency Recharge कैसे लिया जाता है। इसके यहाँ पर तीन तरीके दिए गए हैं। पहला जो तरीका है दोस्तों, सिर्फ मिस कॉल देके Tata Play में तीन दिन का Emergency Recharge प्राप्त कर सकते हैं। दूसरा जो तरीका है, आप एसएमएस सेंड करके भी Tata Play में तीन दिन का Emergency Recharge ले सकते हैं। तीसरा जो तरीका है दोस्तों, व्हाट्सएप के थ्रू भी आप Tata Play में Emergency Recharge ले सकते हैं। तीनों चीज़ों के बारे में इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं, लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहूँगा, अभी तक हमारे चैनल पर आप नहीं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि Tata Play में तीन दिन का Emergency Recharge सिर्फ मिस कॉल देके कैसे लिया जाता है। इसके लिए दोस्तों आपके पास रजिस्टर मोबाइल नंबर होना काफ़ी ज़रूरी है। अगर दोस्तों आपके पास रजिस्टर मोबाइल नंबर नहीं है, उसका तरीका भी मैं आपको वीडियो के बाद में बताने वाला हूँ। सबसे पहले दोस्तों आपको अपने रजिस्टर मोबाइल नंबर से सिर्फ एक मिस कॉल देने, ये जो नंबर आप देख रहे हैं स्क्रीन के माध्यम से zero eight zero six one double nine double nine double nine, सिर्फ आपको एक मिस कॉल देनी, जो भी अपना रजिस्टर मोबाइल नंबर दोस्तों उसे मिस कॉल दे सकते हो और आसानी से एक या दो मिनट के अंदर आप Emergency Recharge को प्राप्त कर सकते हैं। इसकी कंडीशन ये है कि दोस्तों आपको तीन दिन का Emergency Recharge दिया जाएगा और चौथे दिन आपके अकाउंट से ऑटोमेटिक ये Emergency Recharge का जो प्राइस है वो डिडक्ट कर लिया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों दूसरा जो तरीका है, आप अपने रजिस्टर मोबाइल नंबर से एसएमएस भी कर सकते हैं। टॉप अप ये आपको कैपिटल लेटर में टाइप करना है, five double six double three पर सेंड कर सकते हैं और आसानी से तीन दिन का Emergency Recharge प्राप्त कर सकते हैं। व्हाट्सएप का जो नंबर है दोस्तों टॉप अप ये आपको टाइप करना है और वन एट डबल जीरो पर इसे सेंड कर देना है, तो व्हाट्सएप के थ्रू भी आप आसानी से Emergency Recharge को प्राप्त कर सकते हैं। तीसरा जो तरीका दोस्तों और भी मैं आपको बताया तो इनका जो कस्टमर केयर का नंबर है उनसे भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं, वहां से भी आप Emergency Recharge को प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।